दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे, अगर आपका कोई भी मोबाइल ए टू जेड कोई भी कंपनी का मोबाइल में डिस्प्ले टूट गया है और आप डुप्लीकेट डिस्प्ले लगाने जा रहे हो तो ये वीडियो एकदम स्किप नहीं करना, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें आपको बताने वाला हूं। एकदम वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, एक प्रॉब्लम आ रहा है, जब भी आप किसी मोबाइल में डुप्लीकेट डिस्प्ले लगा लेते हो, उसको लगा के लेके आने के बाद एक दो दिन तीन दिन के बाद उसका डिस्प्ले का लाइट बंद हो जाता है। मतलब कॉल आते रहता है, इनकमिंग call a रहा है, सब कुछ ठीक है, लेकिन उसका डिस्प्ले का लाइट बंद हो जाता है। तो उस केसेस में आप क्या कर सकते हो, तो इसी के बारे में आज का वीडियो है। अगर आप पहली बार देख रहे हो तो बार बार बता रहा हूं, अगर आप पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अच्छा अच्छा कंटेंट आपको इस चैनल में हमेशा मिलेगा। देखिए ऐसा क्या हो रहा है कि जो भी डिस्प्ले आप डुप्लीकेट डिस्प्ले लगा रहे हो और उसका जो डिस्प्ले होता है वो उतना अच्छा क्वालिटी का नहीं होता है। इसलिए क्या होता है ना, जब आप उसमें थोड़ा सा गेमिंग करते हो या तो आपका डिस्प्ले अगर थोड़ा देर गर्म हो गया, थोड़ा देर चला लिए, कुछ भी चला लिए, कैमरा चला लिए, कुछ भी चला लिए, तो उसका जो डिस्प्ले का लाइट कनेक्शन है वो निकल जाता है। उस केसेस में क्या होता है ना, आपका मोबाइल चलते रहता है, डिस्प्ले ग्राफिक्स चलता रहता है, लेकिन आपका डिस्प्ले का लाइट बंद हो जाता है। उस केसेस में आपको क्या करना है, देखिए दोस्तों, अगर आप डुप्लीकेट डिस्प्ले लगाए हो, रिसेंटली लगाए हो, एक दो दिन लगाए हो, तो आप एक काम करो, जिस दुकान में लेके जाके आपने मोबाइल बनाया है उस दुकान में लेके जाओ। देखिए बहुत डुप्लीकेट डिस्प्ले में मतलब वारंटी रहता है, बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं ना, रिप्लेसमेंट वारंटी रहता है एक महीने का, ठीक है। अगर उसमें है तो आपका जो डिस्प्ले रिप्लेस करके नया लगा देगा, लेकिन 90%, 99% बोलिए, 99% केसेस में ऐसा प्रॉब्लम में सोल्यूशन नहीं मिलता है। आपको क्या करना पड़ता है ना, उसका Displaychange करना पड़ता है। लेकिन उससे पहले और एक बात बता देता हूं, अगर आपका डुप्लीकेट डिस्प्ले, डिस्प्ले लाइट बंद हो चुका है तो वॉल्यूम प्लस माइनस और पावर बटन तीनों को एक साथ दबा के मिनिमम 10 से 20 सेकंड रखिए एक साथ। मैं बार बार बोल रहा हूं, वॉल्यूम प्लस माइनस और पावर बटन को एक साथ दबा के रखना मिनिमम 10 से 20 सेकंड तक। वाइब्रेशन होगा, छोड़ देना, हो सके आपका डिस्प्ले का लाइट आ जाए। 90% लोगों का ऐसा प्रॉब्लम सॉल्यूशन हो चुका है। मेरा वीडियो में जाके देखिए, मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, जाके देखिए, बहुत लोगों का ये प्रॉब्लम ऐसे ही ठीक हो चुका है। अगर ऐसे नहीं होता है तब जाके किसी रिपेयरिंग शॉप में जाके दिखाना और उसको ऐसे करके अपना Displaychange करना पड़ेगा, या तो क्या करना पड़ेगा वो बताएगा। देखिए नॉर्मली क्या होता है ना, ऐसे प्रॉब्लम में आपका डिस्प्ले खराब हो जाता है, तो मैं आपको ये सजेस्ट कर रहा हूं, हो सके तो ओरिजिनल डिस्प्ले लगाइए, या तो जिसमें कि वारंटी पीरियड रहता है, मतलब एक महीने का वारंटी रहता है, पेस्टिंग वारंटी उसको बोलते हैं, वो वाला डिस्प्ले लगाइए तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो यही था आज का वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप लोग का दोस्त लोग के साथ शेयर करना, और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।